सच्चाई नैतिक्ता इंसानियत इमान दादी एक सिख्षक इनी की सिख्षा देता है ना पर राजधानी लखनाओं के केंद्री विद्याले के इस सिख्षक में ना तो नैतिक्ता थी और ना ही इंसानियत हैवानियत की स्तारी हदे पार करने वाले इस इंसान ने घर पर ट्यूशन पढ़ने आने आने वाली नाबालिक छात्रा से पहले तो दुशकर्म किया और फिर जब वो गर्व बती हो गई तो पत्नी के साथ मिलकर उसका गर्व पात करा दिया इतना ही नहीं ये सिलसिला लगबग चार महिने से चल रहा था ये इंसान डरा धंका कर लड़की का मूँ बंद करता रहा पर जब लड़की की हालत ऐसी हो गई कि अब उसकी ये दरिंदगी सब के सामने आही जाती तब उसने चात्रा की जान की परवा ना करते वे उसका गर अब प्रशन यहां पर यह उठता है कि अगर चार महिने से लगातार लड़की के साथ गलत हो रहा था तो क्या पैरेंट्स को अपनी बेटी के बिहेवियर में कोई चेंज नहीं लगा क्या कारण है कि पैरेंट्स को पता ही नहीं होता है कि उनके बच्चों की लाइफ में क्या हो रहा है और सबसे बड़ी बार कि रोग के बाद भी प्राइवेट ट्यूशन लेने का ये सिलसिला क्यों नहीं थम रहा कौन जिम्मेदार है इसका कैसे पैरेंट्स अपने बच्चों के करीब रह सकते हैं कैसे उनhu हें कलग सही में अंतर समझा सकते हैं इस बारे में जब आज की खबरने बात की लखनव की जानी मानी चायड साइकोलोजिस्ट नर्मता सिंग से तो सुनी उन्होंने क्या कहा बच्चों के behavior में changes start हो जाते हैं अगर कुछ भी उनके साथ होता है जैसे कि daily routine की ही changes start होते हैं कि आप प्यार से भी कोई चीज पूछ रहे हैं तो बच्चे उसका जटके से जवाब देते हैं, aggressive हो जाते हैं, बात-बात पे irritate होते हैं, body language उनका change होने लगता है, sleeping pattern उनका change हो ज जान देना चाहिए, अगर teenage हो रहा है तो इसमें parents का सबसे वड़ा रोल है कि बच्चे को sex education की जानकारी दे, कि क्या चीजें सही तरीके की चीजें हैं और क्या चीजें गलत हैं, जो आपके साथ नहीं होना चाहिए जब बात यहाँ parents की अपने बच्चों से नजदीक्यों की है, तो हमने इस घटना के बारे में लोगों से उनकी प्रतिक्रिया जाने हैं